Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं, पिछली क्लास में हमने टॉर्क कंप्लीट कर लिया, ओके, उसके बाद मोमेंट ऑफ फोर्स देखा, टॉर्क देखा, टॉर्क ऑफ अ कपल देखा। अभी देखिए work done by a torque, जिसमें क्वेश्चन आया है आपके एग्जाम में, obtain expression for the work done by a torque, hence write the expression for the power delivered by the torque. तो आपने देखा था कि हमने जब लीनियर मोशन पढ़ा था तब मैंने आपको बताया था कि पावर का formula P equals to D W by D T होता है। बोलिए बेटा, याद है?
हाँ सर हाँ sir.
So P equals to D W by D T, rate of change of work done हमने किया था। बस हमको यहाँ पे भी वही करना है, बट याद रखिएगा वहाँ पर जो हमारा वर्क कराता था कौन था? स्लाइडिंग फोर्स। बट यहाँ पे हमको जो वर्क देगा वो टॉर्क देगा। क्लियर है? वहाँ पे काम कौन करता था? फोर्स करता था। और हम लिखते थे D W is equal to F dot D S. और यहाँ पे हम क्या लिखने वाले हैं? D W equals to torque, क्योंकि फोर्स की जगह टॉर्क लगता है और लीनियर डिस्प्लेसमेंट की जगह एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होता है, तो हम बोलते हैं टॉर्क डॉट डी थीटा। बोलो बेटा, क्लियर है?
Yes sir clear.
ओके, तो आइए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को देखिए। As shown in figure 6.11, suppose a body undergoes an angular displacement theta under the action of tangential force F. तो आप समझ लीजिए कि ये कोई बॉडी है और इस एक्सिस के अबाउट आप इस कंप्लीट बॉडी को रोटेट कर रहे हैं, घुमा रहे हैं। इस पर आप एक फोर्स F इस डायरेक्शन में, जैसे घड़ी की सुई घूमती है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, घड़ी की सुई के अपोजिट आप इसको घुमा रहे हैं, ठीक है ना। तो जब ये इस पॉइंट पे है तो इस पर टेंजेंशियल फोर्स सॉरी ऐसे लगेगा और ये इसका ये रेडियस है, और घुमाते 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 हमारा फोर्स फिर टेंजेंशियल डायरेक्शन में ऐसे लगने लगेगा।
Yes
मान लिया यहाँ से यहाँ तक आने में हमने कितना एंगल रोटेट कर दिया बेटा? Theta angle. इस आर वेक्टर को हमने थीटा एंगल रोटेट कर दिया। बोलिए यस कि नो?
yes sir.
ये थीटा एंगल इसमें बना हुआ है, डेल्टा थीटा। तो आपने आर को डेल्टा थीटा एंगल रोटेट कर दिया। डेल्टा थीटा एक छोटा सा एंगल है। अब आप फॉर्मूला जानते हैं कि आर्क जो सॉरी एंगल जो होता है, एंगल इक्वल्स टू होता है आर्क अपॉन रेडियस।
रेडियस।
तो आर्क यहाँ पे क्या है, P से आप Q में चले गए हो, तो एंगल कितना है, delta theta is equals to arc P Q upon radius कितनी है, आर है। इस पाथ की रेडियस कितनी है, आर है।
R है।
तो जो पी क्यू की लेंथ बनेगी बेटा वो कितनी हो जाएगी, आर डी थीटा या आर डेल्टा थीटा व्हाटएवर, बोलो हो जाएगी।
हाँ। हाँ सर।
हम्म। तो हम जानते हैं what is work done. Work done is equals to होता है फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट, ये होता है F into D S delta S. तो W is equals to force तो अपने पास जो भी लग रहा है एफ लग रहा है, और डी एस यानी कि डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। तो छोटे से एंगल के लिए, बिल्कुल छोटे से एंगल के लिए आपको पता है कि ये जो होता है ये किसके इक्वल होता है, डेल्टा एस के इक्वल। बोलिए पता है कि नहीं पता?
हाँ सर, हाँ हाँ।
ये जैसे अपने पास में मान लीजिए एक छोटा सा एंगल है, ये एक छोटा सा एंगल है। अब ये तो काफ़ी बड़ा है, तो ऊपर वाला जो होगा वो क्या होगा, आर्क होगा। इसको ए बी ले लेता हूँ मैं, ऐसे ले लीजिए ए बी आर्क है ये, यदि ये ए है ये बी है, बट यदि आप इसको ज्वाइन कर दें तो ये क्या बन जाएगा, ए बी वेक्टर।
आर्क। ए बी हाँ sir.
और यदि मैं इसी आर्क को बहुत छोटा कर लूँ तो ए बी है और ये क्या बन जाएगा, ए बी वेक्टर। तो छोटे आर्क के लिए ये दोनों नियरली इक्वल होते हैं, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, जो डेल्टा एस है डिस्प्लेसमेंट वो किसके इक्वल हो जाएगा, आर्क ए बी के equal, and that is equals to R D theta. बोलो क्लियर कि not clear?
Yes sir.
तो ये हमारे पास बन जाएगा आर डी थीटा। तो ये देखिए P Q sorry work equal to force into displacement, तो डिस्प्लेसमेंट कितना आ जाएगा, आर डी थीटा। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
This is delta W. So now delta W is equals to बेटा F dot R, F into R, dot नहीं बोलना चाहिए, एफ इंटू आर मैंने आपको क्या टॉर्क पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया?
Yes sir.
Force into perpendicular distance याद आ गया?
R perpendicular distance. हाँ
Okay, so F into R अपने पास बन जाएगा कितना, टॉर्क डेल्टा थीटा।
टॉर्क और डेल्टा theta.
क्लियर कि not clear?
Yes sir.
इसको डिफरेंशिएशन फॉर्म में लिख सकता हूँ, D W is equals to torque into D theta.
D W equal Torque D theta.
तो इंटीग्रेट कर दीजिए बेटा, तो integration d W is equals to integration torque d theta.
हाँ sir.
Now W is equals to integration of torque d theta.
D theta. W.
Clear कि not clear?
Torque d theta. हाँ sir.
Yes, okay. So ये हमारे पास आ गया वर्क डन बेटा, जो बहुत काम में आने वाला हमको। So work done is equals to integration torque d theta. Clear?
Integration torque theta.
D theta, okay, क्योंकि यहाँ पे थीटा वेरिएबल है।
Yes sir.
सो, क्या था? The work done in rotational motion of the body और the work done by the force by the torque equal to work equal to force into distance along arc, arc P Q. फिर डेल्टा थीटा निकाल दिया और इसकी वैल्यू हमने सेट कर ली। अब बात आती है बेटा पावर की। सो you know power का फॉर्मूला होता है rate of change of work, ability of, sorry, rate of doing work is called power. तो बेटा वर्क हमारा कितना निकला है यहाँ पे? वर्क हमारा निकला है torque into del, delta theta, ये निकला है, और अपॉन डेल्टा टी।
Torque d theta.
बेटा you know delta theta upon delta T, rate of change of angular displacement, बेटा ये क्या बनता है? ओमेगा बनता है। So power equal to tau omega.
Yes sir.
बोलो क्लियर कि not clear?
Okay sir. हाँ sir.
So what is power? Power equals to torque multiply by angular velocity.
Angular velocity.
Clear
हाँ sir.
clear clear?
Yes sir. Yes.
चलिए तो जल्दी से इसका डेरिवेशन बनाते हैं। देखिए आगे बढ़ते हैं। Torque acting on a particle, ये मैंने आपको बताया था कि ये हमारे पास में कोई ए, ये पॉइंट है। अब इस पॉइंट में ये आर है, अगर एफ आर के परपेंडिकुलर या आर एफ के परपेंडिकुलर होते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं? लीवर आर्म। तो ये बन जाएगा लीवर आर्म।
Yes sir.
तो हम आर को किसकी डायरेक्शन में घुमा रहे हैं? एफ की डायरेक्शन में घुमा रहे हैं। तो टॉर्क का वेक्टर नोटेशन क्या बनेगा?
F P
R cross
R into F.
R cross F बन जाएगा बेटा, ये टॉर्क का नोटेशन हो गया, ठीक है। और जो डायरेक्शन जाएगी, आप अपने दाएँ हाथ के उंगलियों को घुमाइए एफ की डायरेक्शन में, मतलब राइट साइड आगे की ओर, तो आपका अंगूठा अपने आप मूव करेगा। तो इसकी डायरेक्शन देखिए, आर को जब आप एफ की तरफ मूव कर रहे हैं तो अंगूठा आपका ऊपर की तरफ जा रहा है। क्लियर?
Yes sir.
सो जो टॉर्क की डायरेक्शन है अपवर्ड जनरेट होगी। सो टॉर्क का magnitude formula torque equals to R F sine theta. Clear?
R F sine theta.
हाँ, अगर मैग्नीट्यूड की बात की जाए तो टॉर्क के मैग्नीट्यूड की बात होगी, torque equals to R into F sine theta.
Yes sir. Sir ये तो पढ़ लिया था ना।
Theta की थीटा की वैल्यू 180 डिग्री, 0 डिग्री पे टॉर्क जीरो हो जाएगा, 90 डिग्री पे मैक्सिमम हो जाएगा।
टॉर्क जीरो हो जाएगा वही सर।
क्लियर?
हाँ। हाँ सर।
यस। तो टॉर्क को बढ़ाने के लिए एक तो आप थीटा 90 डिग्री रखें और सेम फोर्स पे अगर आप रेडियस बड़ी कर देंगे, देखिए अगर आपका थीटा जो भी है फिक्स है, थीटा जैसे 90 कर दिया, if theta is equals to 90 तो आपके पास जो टॉर्क की वैल्यू है जो आपके पास थीटा इक्वल्स टू 90 होने पर जो टॉर्क की वैल्यू है वो कितनी आ जाएगी, 90 डिग्री होने पर torque is equals to F into R आ जाएगी, बिल्कुल आ जाएगी। अब यहाँ पर आप फोर्स को भी बढ़ा सकते हैं और दूसरा रेडियस को बढ़ा देंगे तो आपका टॉर्क ज़्यादा हो जाएगा। तो क्या होता है, आपने देखा होगा जेल में जो चक्की पीसते हैं, <laughs> ये तो बहुत गंदा एग्जाम्पल हो गया। तो जेल में जो चक्की पीसी जाती है, एक्चुअली अब चक्कियाँ कहते हैं कि जेल में ही बची हैं, शायद वो भी नहीं पता, मशीनें आ गई वहाँ भी। पहले की फिल्मों में देखा था मैंने, जेल में चक्की पीसते हैं। तो बेटा यहाँ जो इसको चक्की को घुमाने के लिए जो बेटा ये हैंडल होता है वो दूरी पे होता है, बिल्कुल पास में नहीं लगा होता, क्योंकि जितनी ज़्यादा दूरी होगी उतना टॉर्क जनरेट होगा। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
दूसरी चीज़, जब आप साइकिल को पैडल करते हैं तो जितने लंबे पैडल होंगे उतना लंबा उतना ज़्यादा टॉर्क जनरेट होगा। बोलिए, यही छोटी साइकिल जो होती है बच्चों की, उसमें अगर आप बैठ करके उसको पैडल करो कितनी दिक्कत होती है, होती कि नहीं होती बताइए?
हाँ सर।
और बड़ी साइकिल में बड़ा इजीली पैडल आप मार सकते हो, यस कि नो?
Yes sir.
Clear ना? तो क्योंकि डिस्टेंस बढ़ जाने से टॉर्क का मान कम फोर्स पे भी आप ज़्यादा टॉर्क लगा सकते हो। जैसे मान लीजिए आपको 10 न्यूटन मीटर का टॉर्क चाहिए है, तो 10 न्यूटन मीटर के टॉर्क के लिए आपके पास दो रास्ते हैं, फाइव इंटू टू या टू इंटू फाइव। मतलब फाइव न्यूटन फोर्स को दो मीटर की दूरी पर लगाओ सेंटर से, या दो न्यूटन के फोर्स को सेंटर से पाँच मीटर की दूरी पर लगाओ। समझ पा रहे हो बेटा?
हाँ सर।
दो मीटर, दो न्यूटन के फोर्स से अगर आप दो न्यूटन का फोर्स जो है पाँच मीटर की दूरी पर अप्लाई करेंगे तो आपको सेम टॉर्क मिल जाएगा टेन न्यूटन मीटर का। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
मतलब कम फोर्स में भी आप ज़्यादा टॉर्क अप्लाई कर सकते हो, बस आपको करना क्या है, डिस्टेंस आपको ज़्यादा रखनी है। इसीलिए दरवाजे के जो हत्थे होते हैं वो एकदम एंड में जोड़े जाते हैं, क्योंकि सेम फोर्स के लिए सबसे ज़्यादा रेडियस मिलेगी तो टॉर्क जो होगा वो बढ़ करके आएगा। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
तो ये टॉर्क की थ्योरी हो गई बेटा, यहाँ पे काम कंप्लीट टॉर्क का। चलिए अब एक और टॉर्क को देखने का दूसरा नजरिया है, और यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं dependence of torque on moment arm. अब ये मोमेंट आर्म क्या है, ये थोड़ी सी नई चीज़ है बेटा, और एग्जाम में एक बार आया हुआ है तो इसको देख लीजिए, कोई बुराई नहीं है। देखिए यहाँ पे मेरे पास कोई पॉइंट पी है, ओरिजिन ओ है, सीन कुछ ऐसा है मेरे पास।
ये मेरे पास वाई एक्सिस है, ये मेरे पास एक्स एक्सिस है। यहाँ से आर डिस्टेंस पर कोई पॉइंट इसके ऊपर पी रखा हुआ है, ये कोई पॉइंट पी रखा हुआ है और मुझे इसे घुमाना है, मुझे इसे क्या करना है, घुमाना है। तो अच्छी बात तो ये है कि भाई साहब इसके परपेंडिकुलर आप फोर्स लगाओ और आप घुमाना शुरू कर दो। बट आज ऐसा सीन नहीं है, आपका जो फोर्स है वो परपेंडिकुलर मुझे नहीं लगने देना है, मुझे फोर्स जो है थोड़ा सा इस तरीके से बाहर साइड लगने देना है। तो ये फोर्स मैंने हटाया और फोर्स मैं कुछ इस तरीके से लगा रहा हूँ। देखना एक नई चीज़ सीखने को मिलेगी बेटा आपको। तो फोर्स बेटा मैंने यो लगा दिया, इस तरीके का फोर्स। अब आप देख रहे हैं कि फोर्स परपेंडिकुलर नहीं है, तो फोर्स का एक रेडियल कंपोनेंट टूटेगा बेटा थीटा, जो कि जाएगा एफ कॉस थीटा, और एक परपेंडिकुलर कंपोनेंट तोड़ सकते हो आप बेटा, जिसे आप एंगुलर कंपोनेंट एफ थीटा बोलते हो, and this is equals to F sine theta. बोलो क्लियर कि not clear?
Clear sir.
तो एक कंपोनेंट आपका एफ ये टूट गया। अब ध्यान से देखिए बेटा, जो आपका ये कंपोनेंट है ये एकदम 90 डिग्री में है, बोलो यस कि नो। तो F theta equals to F sine theta, ये एक्टिव कंपोनेंट है, इसे आप एंगुलर कंपोनेंट बोलते हैं बेटा, जो आपकी मदद करता है।
Yes sir.
This is called angular component, और यही कंपोनेंट बेटा आपको रोटेशन में मदद करेगा और यही आपको घुमाएगा इस तरीके से। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ सर।
ये यूजलेस कंपोनेंट है एफ कॉस थीटा का, अपने पास कोई मतलब नहीं है। क्लियर?
Yes sir.
हाँ, तो एक तो तरीका ये हो गया आपके पास में। देखिए जब आप टॉर्क निकालते हैं, टॉर्क का फॉर्मूला जब आप बनाते हैं तो आपकी क्या अप्रोच रहती है, थोड़ी सी इस चीज़ पे हमको ध्यान देना चाहिए। देखिए टॉर्क इज इक्वल्स टू होता है एफ आर साइन थीटा।
Two R sine
अगर फोर्स और रेडियस के बीच में थीटा का एंगल है, जैसे आपने देखा था रेडियस और फोर्स के बीच में थीटा का एंगल है, तो दो रास्ते हैं, या तो फोर्स का कंपोनेंट तोड़ लो या रेडियस का कंपोनेंट तोड़ लो। अभी तक मैं किसका कंपोनेंट तोड़ रहा था? फोर्स का कंपोनेंट परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, तो मैं कहता था F sine theta into R.
फोर्स का। Yes.
एक और नजरिया क्या है, F into R sine theta, ये भी आप कर सकते हैं। इसमें मैं क्या कर रहा था, मैं इसके लिए क्या कर रहा था? रेडियस के परपेंडिकुलर फोर्स को तोड़ रहा था। यहाँ पे मैं क्या कर रहा था? Resolve force perpendicular to radius. बोलो यस की नो बेटा?
Yes sir.
अब इसमें क्या करो? Resolve radius, radius perpendicular to force. बहुत अच्छा। Resolve radius perpendicular to force मतलब हमको रेडियस का कंपोनेंट लेना है। पहले हम किसका कंपोनेंट ले रहे थे? फोर्स का। अब हम किसका कंपोनेंट ले रहे हैं?
Force का।
रेडियस का। तो रेडियस का कंपोनेंट जो फोर्स के परपेंडिकुलर होगा वो कहलाएगा बेटा आर साइन थीटा। एंड बेटा इसी को हम बोलते हैं लीवर आर्म। इसी को क्या बोलते हैं बेटा? लीवर आर्म।
Lever arm.
समझ में आया बेटा?
Yes sir.
So the same thing is called is बेटा लीवर आर्म। अब आइए देखिए इसकी वर्किंग को हम देखते हैं। तो लीवर आर्म को हम बेटा सिंपली हम किससे डिनोट कर देते हैं बेटा? डी से। एक छोटा सा वर्ड होता है डी, यूज कर लेते हैं इसकी जगह। तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा बेटा? Torque is equals to F into R sine theta. ये मैग्नीट्यूड ऑफ टॉर्क है बेटा। तो आप torque F equal to F into D.
Yes sir.
तो सीधे फॉर्मूला क्या बोलेंगे टॉर्क का? Torque is equals to force multiply by lever arm.
Force
तो अगर कभी आपको लीवर आर्म के सेंस में क्वेश्चन आए तो आपको डायरेक्टली ये फॉर्मूला लगाना है, force into lever arm.
lever arm. Yes sir.
Clear बेटा?
Lever arm. Yes sir.
ये इसी को बोल सकते हो torque is equals to force into perpendicular distance, है ना? किससे? क्योंकि परपेंडिकुलर डिस्टेंस को ही आप लीवर आर्म बोलते हैं।
Yes sir.
फोर्स से परपेंडिकुलर डिस्टेंस को ही क्या बोलते हैं बेटा आप? Lever arm. Clear?
Clear sir.
चलिए इसकी वर्किंग देखिए बेटा। ओके, अब हम क्या करते हैं, अब हम इसकी वर्किंग देखते हैं। उम्म, ये देखिए हमारे पास अभी ये फोर्स एक्ट हो रहा है, ये, ये हमारे पास फोर्स है। आप भूल जाइए कि ये, ये दोनों हमने कंपोनेंट करे हैं, भूल जाइए, हम बिल्कुल भुला देते हैं कि ये कंपोनेंट हमने करे हैं। बट अभी आपने देखा था कि फोर्स की डायरेक्शन में ये थी अपने पास में फोर्स की डायरेक्शन और ये थी रेडियस। फोर्स कहाँ लग रहा है बेटा? ऊपर ये। और रेडियस कहाँ जा रही है बेटा ये?
ऊपर।
इसके बीच का एंगल कितना है बेटा? थीटा। तो ये भी कितना होगा बेटा?
Theta.
थीटा। क्लियर है कि नहीं है?
Yes sir.
थीटा काम निकालने के बाद हम वापस अपने काम पे आ गए हैं। ये देखिए, अब थोड़े समय के लिए आप इसके इन कंपोनेंट को भुला दीजिए। मैंने वाइट कर दिया कि आपकी नज़र भी ना जाए उसके ऊपर। ये लीजिए, मैंने सब कुछ हाइड कर दिया। बोलो क्लियर बेटा?
हाँ सर।
क्योंकि अगर आप उसको देखेंगे तो आप बार बार फोर्स को तोड़ेंगे। इस और मैं चाहता नहीं कि आप फोर्स को तोड़ें, क्योंकि इस बार आपको डिस्प्लेसमेंट को तोड़ना है। तो मैं आपको डिस्टेंस को, रेडियस को, तो ये देखिए ये क्या वेक्टर है बेटा, एफ वेक्टर है और ये आर वेक्टर है।
एफ वेक्टर है।
अभी तक आप एफ को तोड़ देते थे, बट अब मैंने मना करा है।
हाँ सर।
मैंने कहा अब आप रेडियस का वो हिस्सा लीजिए जो परपेंडिकुलर है फोर्स के। तो रेडियस का कंपोनेंट ब्रेक करना है आपको जो फोर्स के परपेंडिकुलर है। तो इधर से फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन को पीछे की तरफ बढ़ाइए और रेडियस का एक कंपोनेंट नीचे की तरफ टूट जाएगा। ध्यान से देखिए, क्या ये परपेंडिकुलर है फोर्स के कि नहीं है?
है सर।
इसे बोलेंगे लीवर आर्म। क्या बोलेंगे इसे बेटा?
लीवर
लीवर आर्म, ठीक है। हाँ, और बेटा डी की लेंथ कितनी होगी बोलो? R Sine theta.
R sine theta.
कैसे निकलेगी बेटा?
और सर वो थीटा।
ये ट्रायंगल दिख रहा तुम्हें कि नहीं दिख रहा है?
हाँ सर, हाँ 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 हाँ।
अब इस ट्रायंगल के लिए थीटा है तो ट्रिग्नोमेट्री लगा दीजिए बेटा।
थीटा इंटू उसका नीचे।
तो trigonometry is equal to perpendicular, perpendicular बेटा एंगल के सामने की चीज को बोलते हैं डी अपॉन हाइपोटेनस।
हाँ sir, sine डी और हाइपोटेनस हो गया ninety degree R.
90 डिग्री के सामने की चीज को बोलते हैं बेटा हाइपोटेनस, तो ये है हाइपोटेनस आर। तो बोलो डी इक्वल टू कितना हो गया? R sine theta.
R sine theta. अच्छा हाँ sir.
Clear?
Yes sir.
तो हमारे पास क्या बन जाएगा बेटा? Torque equals to R F sine theta को हम लिखेंगे F into R sine theta, that is equals to F into D.
R sine theta.
Clear कि नॉट क्लियर?
हाँ सर।
अब यहाँ पे फोर्स को तोड़ने की जरूरत नहीं है, तो टॉर्क क्या आ जाएगा? Magnitude of force into moment arm. Clear है बेटा?
Yes sir.
तो मुझे देख करके बताओ यहाँ पे मोमेंट आर्म कौन है, ओपी है या ओएन है? बताइए, ओपी है या ओएन है moment arm?
ओपी है। Momentum
moment arm कितनी है बताइए?
ओपी है सर।
बिल्कुल गलत कह रहे हैं, यही सिखाना था आपको इतने देर से भाई। ओएन है ना, इस बार आपने रेडियस को तोड़ा ना परपेंडिकुलर फोर्स के, तो परपेंडिकुलर लेंथ कौन सी दिख रही है?
टर्निंग पॉइंट। हाँ सर, हाँ।
ओएन नहीं दिख रही आपको?
सर आपने परपेंडिकुलर लाइन पूछा कि टर्निंग पॉइंट?
भाई मैंने आपसे लीवर आर्म पूछा तो लीवर आर्म तो परपेंडिकुलर ही होती है ना, मोमेंट आर्म कह लो भाई, मोमेंट आर्म या लीवर आर्म, समझ गए?
अच्छा। अच्छा। हाँ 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 हाँ। मोमेंट अच्छा।
ये देख लो, इसी को मोमेंट आर्म बोलते हैं और इसी को क्या बोलते हैं?
हाँ सर।
Lever arm.
लेकर परपेंडिकुलर भी
क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हम्म?
और परपेंडिकुलर भी ना।
हाँ परपेंडिकुलर है, डी देख लो परपेंडिकुलर है ना भाई।
हाँ सर, वही वही। हाँ तो सर वो ओ एन।
आर तो थीटा एंगल बना रहा है, डी तो 90 बना रहा है ना।
हाँ देखा था sir. O N O N.
Clear कि not clear?
Confusion आ रहा था। हाँ सर, क्लियर क्लियर।
ओके, तो यहाँ पे देखिए आपने फोर्स के दो कंपोनेंट जाते हैं, एक होता है radial component F R along the direction of R. तो अब ये वो आपको दिखाने का वक्त आ चुका है, रेडियल कंपोनेंट, ये इसको मैं मिटा देता हूँ, ये देखिए रेडियल कंपोनेंट आ गया। तो रेडियल कंपोनेंट क्या करता है बेटा, उसी को आर के डायरेक्शन में पुल करता है, तो किसी भी प्रकार का वो टॉर्क नहीं देगा। So F R equal to F cos theta.
दूसरा F theta is equal to F sine theta, तो torque equal to F sine theta into R, that is equal to F theta into R. Clear बेटा?
यस
हम्म। तो टॉर्क कौन प्रोड्यूस करेगा बताओ, रेडियल कंपोनेंट या angular component?
torque sir angular करेगा ना?
एंगुलर कंपोनेंट करेगा। टॉर्क कौन प्रोड्यूस करेगा? Angular component.
हाँ।
चलिए बच्चों देखिए अगला टॉपिक अब हमारा शुरू होता है बेटा, जिसका नाम है एंगुलर मोमेंटम। अभी तक आपने जो पिछले चैप्टर में पढ़ा था वो कौन सा मोमेंटम था? Linear momentum. और लीनियर मोमेंटम क्या हुआ करता था बेटा?
Linear momentum.
P equal to mass into velocity. देखिएगा मजा आ जाने वाला है। आपके पास अभी तक जो मोमेंटम होता था बेटा वो होता था L equal to, L नहीं P होता था, P equal to mass into velocity. तो आप क्या करते थे कि कोई बॉडी है जिसका मास m है, उसको आप v वेलोसिटी से भगाते थे और उसके अंदर जो मोमेंटम होता था, अमाउंट ऑफ मोशन, उसको आप बोलते थे लीनियर मोमेंटम।
Yes sir.
और इसकी डायरेक्शन जो होती थी v की डायरेक्शन के इक्वल होती थी। अब सीन थोड़ा अलग है, देखिए कैसा सीन है। मान लीजिए आपके पास में ये कोई इस तरीके से यहाँ पर कोई मास m है, ओके, ये आपका रोटेशनल सेंटर, सेंटर है ये, ओके, यहाँ पे सेंटर है, एक कील ठुकी हुई है दीवार पे और यहाँ पे एक मास m है। आप इसको रोटेट कर रहे हैं, आप इसको रोटेट करना चाह रहे हैं यहाँ पे, ठीक है ना,
Yes sir.
आप इसको यहाँ पे रोटेट करना चाह रहे हैं। तो रोटेट करने के लिए आप इसको क्या देंगे? एक एंगुलर वेलोसिटी देंगे। कौन सी वेलोसिटी देंगे बेटा? एंगुलर वेलोसिटी, क्योंकि इसको आपको घुमाना है यहाँ पे, यहाँ पे आपको इसको घुमाना है, ठीक है।
Angular.
तो यहाँ पे जो काउंट होगा आपका, यहाँ पे आपका एंगुलर मोमेंटम काउंट होगा।
Yes sir.
यहाँ पे आपका क्या काउंट होगा? एंगुलर मोमेंटम काउंट होगा। समझिए एक बार फिर से मैं इसको और दूसरे तरीके से एक्सप्लेन करता हूँ। तो कोई मास है m, ये कोई मास है m, इसका वेलोसिटी यदि इधर की ओर है तो इसका लीनियर मोमेंटम किधर क्या होगा? P equal to M V, ये इस तरफ होगा, P equal to M V.
M V.
अब आप क्या कर रहे हैं, आप इस पे
हाँ सर।
आप इस मोमेंटम को रोटेट करना चाह रहे हैं। आप इस मोमेंटम को क्या करना चाह रहे हैं? रोटेट करना चाह रहे हैं, मतलब लीनियर मोमेंटम को आप ट्विस्ट करना चाह रहे हैं।
रोटेट
देखिए यहाँ से समझ में आएगा आपको। ये यहाँ पे आपके पास एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है, पॉइंट आपको मैंने दे दिया है, ये पॉइंट सेंटर है। तो सेंटर से आपकी ये जा रही है लीनियर मोमेंटम की डायरेक्शन, ये P है, ओके, और सॉरी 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 ये R है, और R डिस्टेंस पे आपका क्या रखा हुआ है? पॉइंट P रखा हुआ है। फिर से बता देता हूँ, R डिस्टेंस पे आपके पास क्या रखा हुआ है? पॉइंट P रखा हुआ है।
और पी।
अब R डिस्टेंस पे आपका पॉइंट M जो रखा हुआ है, आप उसको मोमेंटम P प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पर मुझसे थोड़ी सी गलती हुई है, मेरे को ये नहीं बनाना था। मोमेंटम P की डायरेक्शन ये है, देखिए ये तो R डायरेक्शन है, डिस्टेंस है, और इसमें P मोमेंटम देख करके आप इसको क्या कर लेंगे, रोटेट कर लेंगे। तो क्या जनरेट होगा? एंगुलर मोमेंटम जनरेट होगा, और एंगुलर मोमेंटम को L से शो करते हैं। L वेक्टर इक्वल टू क्या कर रहे हैं, R को P की तरफ टर्न कर रहे हैं। So this is called R cross P। फिर से एक बार बता देता हूँ फ्रेश तरीके से। ये आपके पास कोई पॉइंट है जिसके अबाउट आपको रोटेट करना है। किसको रोटेट करना है? यहाँ पर आपके पास कोई मास है, कितनी डिस्टेंस पर?
बाहर से
आर वेक्टर की डिस्टेंस पर, और आप इसको यहाँ पे इस मास को v वेलोसिटी दे करके momentum P equal to m into V provide करते हैं।
आर
तो यहाँ पे P वेक्टर आपका अप्लाई हो रहा है। तो इस तरीके से ये यहाँ पे क्या करना शुरू कर देगा, रोटेट होना शुरू कर देगा। तो जो आपका एंगुलर मोमेंटम कहलाएगा वो कहलाएगा आर क्रॉस पी।
रोटेट करना। आर इंटू
तो आपका जो एंगुलर मोमेंटम है यहाँ पे कहलाएगा आर क्रॉस पी। फिर से देख लीजिए, डायग्राम एकदम क्लियर हो जाना चाहिए अब आपको क्या क्या चीज़ें हैं, बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यहाँ पर आपके पास कोई पॉइंट पी है, देखिए दो पी में कंफ्यूज मत होइएगा, एक पी पॉइंट की पोजीशन है। अब इस पॉइंट पी पोजीशन पर आपके पास में कोई मासिव बॉडी रखी हुई है जिस पर आपने, तो यहाँ से यहाँ तक का इसका वेक्टर कितना बन गया, आर वेक्टर, इसकी पोजीशन वेक्टर, और इस आर वेक्टर पर आप इस पे एक पी अप्लाई करते हैं।
आर पी अप्लाई हाँ सर।
ओके, पी अप्लाई करेंगे तो इस तरीके से ये घूमने लगेगा। और आपको पता है कि सबसे बेस्ट कब घूमेगा, जब ये एंगल 90 डिग्री होगा, उस समय ये सबसे बेस्ट घूमेगा, ठीक है ना।
नाइन्टी डिग्री हो।
तो what is angular momentum?
बिल्कुल।
What is angular momentum? It is the moment of linear momentum. Yes, linear momentum के घूर्णन को, लीनियर मोमेंटम के घुमाव को ही एंगुलर मोमेंटम बोलते हैं। तो यहाँ पे एक्चुअली कौन घूमना शुरू कर रहा है? लीनियर मोमेंटम। किसके अबाउट? रेडियस के अबाउट, इस, इस पॉइंट के अबाउट, है ना।
रेडियस
So what is angular momentum?
yes
The moment of, the moment of linear momentum.
The moment of linear momentum is called angular momentum. Linear momentum के मोमेंट को हम एंगुलर मोमेंटम कहते हैं। बेटा नोट स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। लीनियर मोमेंटम के मोमेंट को हम क्या बोलते हैं? एंगुलर मोमेंटम बोलते हैं।
Angular momentum.
क्लियर कि not clear?
Yes sir.
Linear momentum के मोमेंट को हम एंगुलर मोमेंटम कहते हैं। चलिए इसकी थ्योरी कवर करते हैं। क्वेश्चन क्या दे रहा है आपको एग्जाम में? Explain how angular momentum can be expressed as vector product of two vector. तो ये तो मैंने आपको बता दिया, vector product of two vector. L equal to R को पी की तरफ आपको रोटेट करना है, so L vector equals to R vector cross P vector.
R vector plus M into P vector.
बोलिए क्लियर कि not clear बेटा?
Yes sir.
L vector equals to R vector cross P vector. यदि देखा जाए तो हमने क्या सीखा, L vector equals to R vector cross P vector, क्योंकि आप आर को पी की डायरेक्शन में रोटेट कर रहे हैं। What is P? P is the linear momentum, तो P vector equals to M into V vector. चलिए इसको ओपन करता हूँ। यदि इसको देखा जाए वेक्टर फॉर्म में ओपन करके तो आर इंटू पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, एम इंटू वी वेक्टर। तो एम बाहर आ जाएगा because M is a constant, ये कितना आ जाएगा M R V. L equals to M R cross V. मतलब ओरिजिनली आप क्या कर रहे हैं, आर वेक्टर को वी की डायरेक्शन में ले जा रहे हैं, और बिल्कुल सही बात है क्योंकि भाई मास का तो कोई डायरेक्शन होता नहीं है, तो मोमेंटम को जो डायरेक्शन करने वाला वेक्टर है वो कौन सा है, वी वेक्टर ही तो है, क्योंकि वेक्टर वेलोसिटी वेक्टर ही तो मोमेंटम को डायरेक्शन देगा।
V vector है हाँ sir.
यस कि नो?
Yes sir. Yes sir.
चलिए सो अब मैग्नीट्यूड निकालता हूँ मैं इसका। आपने देखा एल वेक्टर इक्वल्स टू कितना देखा आपने, आर क्रॉस पी। यदि इसका मैं क्रॉस प्रोडक्ट ओपन कर दूँ तो L vector equal to vector R vector P sine theta N cap, N cap.
Sine theta.
मतलब ये भी एक एक्सियल वेक्टर है जिसकी डायरेक्शन क्या होगी, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। तो अगर आर पी की तरफ घूमेगा तो एंटी क्लॉकवाइज ऊपर की तरफ, और अगर पी आर की तरफ घूमेगा तो क्लॉकवाइज नीचे की तरफ, जैसा, ठीक है ना, जैसा आपने देखा, सॉरी यहाँ आ गया।
अच्छा सर। क्लॉकवाइज। यस। यस।
तो L equal to R cross P, तो फिलहाल आर पी की तरफ घूम रहा है तो आर तो वही राइट हैंड रूल से जो डायरेक्शन जाएगी इसकी कैसी जाएगी, अपवर्ड जाएगी, इसकी जो डायरेक्शन जाएगी वो अपवर्ड जाएगी।
अपवर्ड जाएगी।
क्लियर बेटा?
Yes sir.
चलिए तो R P sine theta N cap mod ले लीजिए, तो mod L equals to mod of R mod of P sine theta पूरे, और साथ ही एन कैप का मॉड ले लेंगे तो mod of N cap unit vector कितना आता है, वन आता है, तो यूनिट वेक्टर वन हो जाएगा। सो एल वेक्टर का मॉड इक्वल्स टू आर की जगह आर, पी की जगह पी, और यहाँ पे sine theta and N cap का मैग्नीट्यूड, एन कैप के मैग्नीट्यूड की वैल्यू वन पुट कर दीजिए।
आर के जाएगी। वन।
So एल वेक्टर का magnitude equals to R P sine theta.
R P sine theta.
Simple इसको आप L equals to R P sine theta put कर सकते हैं। अब एक्चुअली पी भी मॉड है तो आप पी की जगह भी आप एम भी बाद में रख देंगे।
Yes.
चलिए अभी यहाँ पे एक, इसको एक चीज़ और रख देते हैं, तो आर इंटू पी की जगह एम भी साइन थीटा, तो मोर इसको अच्छे से लिख सकते हैं आप M V R sine theta.
M V
जी हाँ, अब देखिए number one case, first case if theta equals to zero degree, मतलब यदि आर वेक्टर और पी वेक्टर एक दूसरे के पैरेलल हैं, या ये कह लीजिए कि वेलोसिटी वेक्टर इसके पैरेलल है, तो साइन जीरो जीरो हो जाएगा, तो एल इक्वल टू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यस, मतलब लीनियर डायरेक्शन में किसी प्रकार का एंगुलर मोमेंटम तैयार नहीं होगा, जीरो हो जाएगा।
zero.
सेकेंड, अगर theta equal to 90 degree ले लीजिए, theta equals to 90 degree, so L equal to कितना हो जाएगा, R P sine 90,
Yes sir. R P sine ninety degree.
तो L P L equal to हो जाएगा R into P into one, that is equals to R P हो जाएगा, एंड आर पी को लिख सकते हो आर इंटू एम वी।
Ninety. R P
तो इस केस में L equal to कितना हो जाएगा, M V R.
M V R M V M V R.
Very important, ये केमिस्ट्री में भी यूज होता है एम वी आर. याद होगा आपको जब आप वो क्वांटाइजेशन पढ़ते हैं तो लिखते हैं कि जो एंगुलर मोमेंटम होता है ऑर्बिट्स का वो N times of H upon two pi हुआ करता है, बोर का क्वांटाइजेशन थ्योरम।
यहाँ सर हाँ। यस सर।
तो यही वो M V R है, because that time क्या होता है, सर्कुलर मोशन होता है, और आपको पता है कि सर्कुलर मोशन में वेलोसिटी वेक्टर जो होता है वो रेडियस वेक्टर के 90 डिग्री हो जाता है।
हाँ sir. N S by two M V R is equal to N S by two sir.
क्लियर?
Yes sir.
इसलिए मोमेंटम जो होता है यहाँ पे परपेंडिकुलर, तो वहाँ पे सर्कुलर ऑर्बिट करके हम निकालते हैं।
Yes sir.
तो सर्कुलर मोशन के केस में जब एंगल 90 डिग्री है तो एंगुलर मोमेंटम कितने निकलेगा सर्कुलर पाथ का, M V R.
M V.
Clear कि not clear?
Yes sir.
तो सर्कुलर पाथ में जो है मोमेंटम कितना आएगा, एम वी आर. तो ये देखिए जी, L equal to R cross P, angular momentum is a vector quantity, its magnitude is given by R P sin theta. The direction of angular momentum L is perpe-, is perpendicular to the plane of R cross P. ये तो सबको पता है कि कोई चीज अगर आर और पी के क्रॉस में लग रही, मतलब वो इन दोनों के प्लेन के क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी। ओके,
Yes sir. हाँ सर।
सो इसको किससे दिया जाता है, राइट हैंड रूल से। okay, तो thus in present case L point in Z direction, मतलब अभी जो आपको सीन दिया गया है, अगर ये एक्स एक्सिस में है, आर अगर एक्स एक्सिस में है, ओके, और आपका यदि मोमेंटम वाई एक्सिस में है, तो जो आपका एंगुलर मोमेंटम जाएगा वो किसमें जाएगा, जेड एक्सिस में, क्योंकि वो दोनों के परपेंडिकुलर है।
Right hand Z X
देख लीजिए ये जेड एक्सिस के अलोंग जा रहा है, जा रहा कि नहीं जा रहा?
हाँ सर।
चलिए दूसरे केस मैंने आपको बताई दिए, एक है मिनिमम मोमेंटम का scene theta equal to zero, दूसरा मैक्सिमम मोमेंटम के लिए साइन 90 इक्वल टू वन, यानी R P equals to maximum हो जाएगा।
Ninety equal to one.
जाएगा हाँ
RP equals to maximum. Hence the angular momentum is maximum and equal to RP and RP is also called R into MV.
maximum sine P R
So more clear it is MVR. Okay.
M V R yes.
हाँ if the line of action of linear momentum is perpendicular to the position vector कब लगेगा ये? जिस समय जो एंगुलर मोमेंटम की लाइन ऑफ़ एक्शन है सॉरी लीनियर मोमेंटम की जो लाइन ऑफ़ एक्शन है, वो परपेंडिकुलर रहेगी, तब लगेगा ये, ठीक है ना? इस सीन में मतलब ये देखिए, ये एंगुलर मोमेंटम है, नहीं, ये लीनियर मोमेंटम है और ये आर के कितने डिग्री पे रहेगा?
yes.
90 डिग्री पे, ठीक है ना?
ninety yes.
तो इस परिस्थिति में जो एंगुलर Momentum generate होगा that is equals to M V R ठीक क्लियर बेटा एकदम?
yes.
Any problem
No sir.
okay so this is complete point number two चलिए अब देखते हैं, फिर से वही फ़िज़िकल मीनिंग है बेटा कि आप या तो मोमेंटम को परपेंडिकुलर डायरेक्शन में तोड़ लीजिए। देखिए अब यहाँ पे फिर से वही चीज़ जैसे आपने जो टॉर्क में किया वही चीज़ आने वाली है। अभी आपने देखा कि टॉर्क इज इक्वल्स टू क्या था बेटा? R cross F R cross F. तो देखा बेटा आपने कि torque equal to R cross F होता है। सिमिलरली बेटा अभी आपने, अभी आर क्रॉस एफ़ देखा था आपने, तो आपके पास क्या था, एक पॉइंट था जिसकी पोजीशन इस पॉइंट से आर डिस्टेंस पे थी और इस पर आप जो है बेटा एफ़ फोर्स लगा रहे थे, यूँ एफ़ फोर्स। तो मैंने बोला था कि बेटा दो तरीके हैं, या तो आप इसका इम्पैक्ट लेना चाहते हो कि कौन इसको घुमा रहा है तो इसके दो कंपोनेंट कर लो। तो यहाँ पे ये थीटा था तो ये बन गया था एफ़ कॉस थीटा और ये बन गया था F sine theta, F sine theta ऊपर बन गया था।
F cos theta F sine theta
फिर ये मैंने बताया था कि इसको यदि आप ओपन करेंगे तो ये बन जाएगा R into F sine theta. या दूसरा तरीका है मैग्नीट्यूड फॉर्म में R sine theta into F. ठीक है, अब ये गया तो कूद पड़ा मैदान में, कौन आ गया भाई साहब?
हाँ सर
एंगुलर मोमेंटम। और एंगुलर मोमेंटम क्या हो गया? आर क्रॉस पी. ये भी कुछ ऐसा ही है कि मान लीजिए इस पॉइंट के अबाउट हम इसको रोटेट करने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ पे हम इस पॉइंट पे एक हम मोमेंटम लगा रहे हैं, यहाँ पे हम, एक सेकंड बेटा कॉल आ रहा है। तो देखिए एंगुलर मोमेंटम के सीन में मैंने आपको बताया L equal to R cross P, तो यहाँ पे जो आर है आप इसको पी की डायरेक्शन में घुमाने का प्रयास कर रहे हैं, सो दिस इज बेटा वेक्टर आर और यहाँ पे बेटा ये वेक्टर पी है। क्लियर बेटा? ये वेक्टर आर है और ये वेक्टर क्या है बेटा? पी है।
P
तो अब देखिए बिल्कुल उसी तरीके से है, यहाँ पे इसके पी के दो कंपोनेंट तोड़ सकते हैं क्योंकि दो कंपोनेंट यहाँ पे पी के बनेंगे। ये एंगल कितना है? थीटा है आर और पी के बीच का। तो एक कंपोनेंट आपका बन जाएगा बेटा पी कॉस थीटा और एक बन जाएगा बेटा पी साइन थीटा।
P cos theta P sine theta
अब ये बताइए बेटा मुझे कि इसको रोटेट कराने के लिए एक्टिव कंपोनेंट कौन सा है, पी कॉस थीटा या पी साइन थीटा?
Cos theta या P sine रोटेट करवाने के लिए।
हम्म।
P P cos theta P cos theta.
हाँ हाँ बोल तो बिल्कुल सही रहे हो, बट मैंने यहाँ पे गलती करी है, मेरे को कॉस यहाँ लेना चाहिए क्योंकि सी फॉर कॉस, सी से चिपका हुआ कॉस और यहाँ पे साइन होना चाहिए।
अच्छा ठीक है सॉरी सॉरी हाँ हाँ सॉरी सॉरी हाँ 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 हाँ।
एक्चुअली साइन थीटा वाला कंपोनेंट रोटेट कराएगा, दैट्स वाई इसके मैग्नीट्यूड को हम लिखते हैं R into P sine theta.
Sorry sir
Clear बेटा?
P sine theta. हाँ हाँ सर।
तो देखिए इसी चीज़ को अब हम इसमें पढ़ेंगे। यहाँ पे ये बना रखा है, तो अभी आपने किसको अलग किया? पी को। पी को आपने दो पार्ट में ब्रेक कर दिया। चलिए इसको देखते हैं कैसे किया गया यहाँ पे। तो यहाँ पे आपके पास में जो है ये आर वेक्टर, आर एक पॉइंट पी यहाँ पे है। पॉइंट पी पर आप ऑपरेट कर रहे हैं, किसको ऑपरेट कर रहे हैं बेटा? एक पी वेक्टर को आप यहाँ पे ऑपरेट कर रहे हैं। अब पी वेक्टर के दो कंपोनेंट आपने ऑपरेट कर लिए यहाँ पे, एक ये एक्सियल आर की डायरेक्शन में, आर की डायरेक्शन में आपने ऑपरेट कर लिया है, है ना। So this is P R and this is P theta, P theta. तो बेटा जो पी का आर डायरेक्शन में जो वो है, पी का आर डायरेक्शन में कंपोनेंट टूटेगा बेटा क्या हो जाएगा? पी कॉस थीटा, और ये जो हो जाएगा बेटा ये हो जाएगा पी साइन थीटा। तो आप देख सकते हैं कि हम यहाँ पे पी साइन थीटा का रोटेशन एक्चुअली ले रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू आर। एक सीन तो ये है। यदि सारे सीन को मिटा करके दूसरे तरीके से मैं देखूं लीवर आर्म वाला कंसेप्ट, तो मुझे क्या करना पड़ेगा? अभी मैं क्या कर रहा था, अभी मैंने आर के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में पी का कंपोनेंट लिया है। क्यों बेटा लिया ना बच्चों? जी हाँ। अभी मैंने आर के परपेंडिकुलर मैंने पी का कंपोनेंट लिया है, जिसको मैं लिख सकता हूं L equal to R into P sine theta. अब यदि मैं इसी को ब्रेक कर दूं बेटा, L equal to P into R sine theta, तो एक कंपोनेंट में ये ब्रेक कर सकता हूं। तो कैसे बनेगा देखिए बेटा, ये मैं सब कुछ मिटा देता हूं। अब मुझे आर का कंपोनेंट ब्रेक करना है, तो मैं पी को एज यूजुअल चलने देता हूं और पी के परपेंडिकुलर आर आपको दिखाऊंगा। ये देखिए मैंने आपको सबको छिपा दिया। अब मुझे पी का कंपोनेंट ब्रेक नहीं करना है। ये देखिए मैंने सब कुछ छिपा दिया। बस इतना पता है आपको कि ऊपर वाला एंगल थीटा है तो नीचे वाला एंगल थीटा है, मतलब ये एंगल भी क्या होगा बेटा, थीटा होगा। क्लियर कि नॉट क्लियर? अब ये देखिए पी वेक्टर क्वांटिटी है तो आप जितनी लंबी चाहो इसकी लाइन ऑफ एक्शन ले सकते हो, चाहे वेक्टर आगे जाए चाहे पीछे जाए, लाइन ऑफ एक्शन लेने में उतना ही रिजल्ट आपको मिलता है। अब इसके परपेंडिकुलर यदि आप डाल देते हैं तो अब आपने क्या किया, आर का एक परपेंडिकुलर ब्रेक कर दिया। तो फिर से यदि मैं इस कंपोनेंट को यदि मैं डी ले लूँ तो मैं लिख सकता हूँ sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse. तो परपेंडिकुलर डी है और हाइपोटेनस कितना है आर, तो बेटा डी इक्वल टू बन गया आर साइन थीटा। बोलिए क्लियर कि नॉट क्लियर? तो हम लिख सकते हैं L equals to R into P sine theta. पहले था जब हम P का कंपोनेंट तोड़ रहे थे, बट अब हमने दिखाया आपको कि हम R का भी कंपोनेंट तोड़ सकते हैं जिसे हम D कहते हैं। So linear momentum P multiply by moment arm. Clear हो गया? तो angular momentum equal to linear momentum into moment arm. जैसे आप टॉर्क निकाल रहे थे तो टॉर्क में आपने बोला था फोर्स इनटू मोमेंट आर्म, कहा था कि नहीं कहा था? तो ऐसे ही आप यहाँ पे भी लिख सकते हैं linear momentum into moment arm. देखिए टॉर्क में आपने क्या लिखा, फोर्स इनटू मोमेंट आर्म, और आपने यहाँ पे क्या लिखा, लीनियर मोमेंटम इनटू मोमेंट आर्म। मतलब कि फोर्स का जो मोमेंट होता है वो क्या नाप के देता है आपको, टॉर्क मेजर करके देता है। That is turning effect of force, turning effect of force. मगर लीनियर मोमेंटम का जो मोमेंट होगा वो क्या नाप के देगा आपको, एंगुलर मोमेंटम नाप करके देगा। Clear? Yes. So what is angular momentum? Angular momentum equals to angular component of linear momentum multiply by distance from the axis of rotation, मतलब P sine theta into R, या इसको आप वैसे भी बोल सकते हैं momentum multiply by moment arm. ठीक है ना, किसी भी तरीके से आप इसको एक्सप्लेन करें। सो, ये हो गया हमारे पास complete. Angular momentum equal to angular component of linear momentum multiply by distance from the axis of rotation. ये सबसे पहले वाले में जो आपने देखा था, ठीक है। ये देखिए फिर से याद दिला दूँ, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन था और ये अपने पास में पी जा रहा था, तो इसका हमने एक कंपोनेंट तोड़ लिया था, ये पी साइन थीटा और ये आर। तो मैंने क्या बोला था, what is angular momentum equal to angular component of the linear momentum, यानी कि P sine theta multiply by इसकी रोटेशन एक्सिस से दूरी, मतलब कि इसकी R. Clear? Okay. सो ऐसा कौन सा कंपोनेंट है जो इसके, इसको लीनियर मोमेंटम जनरेट करता है, एंगुलर मोमेंटम जनरेट करता है, उस कंपोनेंट का नाम है एक्सियल कंपोनेंट। क्लियर?
नहीं, एंगुलर कंपोनेंट बोलना चाहिए, मैंने एक्सियल कंपोनेंट साले बोल दिया गलती से। So that is angular component. Angular component लिख लें आप लोग, P theta is equals to P sine theta. ठीक है, बहुत सारी टर्मिनोलॉजी है, इवन मेरी भी जीभ लड़खड़ा जाती है, इतनी सारी टर्मिनोलॉजी नई नई। ठीक है, चलिए तो फिर से बोलूँगा, कौन सा कंपोनेंट है जो एंगुलर मोमेंट को जनरेट करेगा? आंसर है उसका एंगुलर कंपोनेंट। क्या रेडियल कंपोनेंट कुछ काम करेगा? नो, नहीं। रेडियल कंपोनेंट किसमें कंट्रीब्यूट करेगा? लीनियर मोमेंटम देने में, है ना, क्योंकि वो लीनियर ली, तो लिखा हुआ है यहाँ पे, hence only angular component and not the radial component of the linear momentum contributes towards the angular momentum. जिस तरीके से फोर्स के केस में केवल फोर्स का एंगुलर कंपोनेंट ही काम करता था, रेडियल कंपोनेंट काम नहीं करता था, ऐसे यहाँ पे भी लीनियर मोमेंटम का कौन सा कंपोनेंट बेटा? एंगुलर कंपोनेंट काम करेगा, उसका लीनियर मोमेंटम, लीनियर कंपोनेंट या रेडियल कंपोनेंट कुछ काम नहीं करेगा। डन। चलिए वेक्टर फॉर्म की बात कर ली जाए बेटा। अगर वेक्टर फॉर्म की बात कर ली जाए तो L vector equal to R cross P, R के कंपोनेंट है बेटा एक्स वाई जेड, पी के कंपोनेंट है बेटा तीन component P X P Y P Z. ठीक है, तो इसको हम उसी तरीके से कर सकते हैं। बताइए कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? बिल्कुल, तो इसको भी आप कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है बेटा, एनी प्रॉब्लम? चलिए, deduce the relation between the torque and angular momentum. तो दोनों ही चीज़ों में अब हमारे पास रिलेशन आ चुका है और बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है ये, जो डेरिवेशन आने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमें क्या करना है, हमें रिलेशन डिराइव करना है टॉर्क में और एंगुलर मोमेंटम में। तो टॉर्क क्या होता है बेटा? टाउ होता है। एंगुलर मोमेंटम क्या होता है? एल होता है। क्लियर कि नॉट क्लियर? चलिए, अभी अभी हमने क्या पढ़ा बेटा? अभी हमने पढ़ा टॉर्क की रिलेशनशिप क्या पढ़ी हमने? Torque is equal to R cross F पढ़ा। और एल क्या पढ़ा बेटा हमने? एल हमने पढ़ा आर क्रॉस पी। बोलिए पढ़ा कि नहीं पढ़ा? चलिए तो डिफाइन इसको डिराइव कर देते हैं हम, डेरिवेट कर देते हैं हम विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो D L by D T, D L by D T, rate of change of angular momentum, rate of change of angular momentum D L by D T equal to, देखिए कैसे होगा, D by D T of R cross P, Clear? First function into second function का differentiation plus second function into first function का differentiation. So it will be d r by d t cross P plus P cross d r by d t. बोलिए यस की नो? सो बेटा जी d r by d t को मैं क्या बोलता हूँ? वी बोलता हूँ, बोलता हूँ ना, rate of change of radial vector P V होता है, v cross P plus यहाँ पे हमारे पास में, एक मिनट कुछ गलती की मैंने, फर्स्ट फंक्शन इंटू सेकंड का डिफरेंशिएशन, तो मैंने वही वही दो बार लिख दिया, सही करता हूँ इसको। फर्स्ट वेक्टर वेक्टर आर है, क्यों भाई है कि नहीं है sure? First vector vector r है, vector r cross d P by d t plus vector P cross d r by d t, ये होगा बच्चों। तो देखिए vector r cross d P by D T सबने पढ़ा है, rate of change of linear momentum को क्या बोलते थे? External force, R cross F, R cross F बोलते थे। Plus P cross d r by d t को क्या बोलेंगे बेटा? लीनियर वेलोसिटी we. अब आप ध्यान से देखिए, पी क्रॉस वी कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि पी होता है एम वी वेक्टर और क्रॉस वी वेक्टर, और दो सेम वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट कितना हो जाता है? जीरो, क्योंकि दोनों के बीच का एंगल कितने डिग्री होता है? जीरो डिग्री। तो v cross M we कितना हो जाएगा? जीरो, मतलब इस जगह पे हम जीरो पुट कर देंगे तो केवल कितना बन जाएगा? R cross F plus zero. And you know R cross F को क्या बोलते हैं हम लोग? Tau vector, torque vector. Clear हो गया कि नहीं हुआ? तो लेफ्ट में हमारा क्या चल रहा था बेटा? D L by D T, और राइट में चल रहा है टॉर्क। तो रिलेशन हमारा आ चुका है torque vector equals to D L by D T. Clear कि not clear? Yes. So torque vector is equals to D L by D T. Clear है? यानी torque vector equals to D L by D T, मतलब जो टॉर्क होता है वो rate of change of angular momentum के इक्वल होता है। कुछ आपको याद आ गई होगी, आपको हमने वहां पढ़ाया था लीनियर मोशन में, वहां क्या चलता था? Force is equals to D P by D T. कुछ याद है? फोर्स जो होता था वो rate of change of linear momentum के इक्वल होता था। यहाँ पे टॉर्क किसके है? Rate of change of angular momentum के। Clear? So this is very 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 important. चलिए जल्दी से इसको बना लीजिए बच्चों, आज ये इसका अंतिम टॉपिक है क्लास का, ठीक है, इसको नोट कर लीजिए।